हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बात करने वाला जो developer mode सेटिंग होता है, इसको आप कैसे इनेबल कर सकते हैं। जैसे कि आप अगर सेटिंग में जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास oppo का फ़ोन है और oppo के फ़ोन में आप जाएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग होता है जिसको बोलते हैं ये रहा। सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जाने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग में आपको developer mode देखने को मिल जाता है। अगर आपके फ़ोन में देखने को नहीं मिलता है तो आपको इस सेटिंग को इनेबल करना चाह इनेबल हो, करना होता है। तो इसको मैं सबसे पहले मैं ऑफ़ कर देता हूँ और यहाँ पे मैं ऑफ़ करके मैं इसको अब इनेबल करूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ से हट गया, ऑफ़ हो गया है, तो यहाँ से हट गया है। अब चलिए मैं इसको इनेबल करना चाहता हूँ तो सबसे पहले अबाउट फ़ोन में जाऊँगा और यहाँ से ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलता है। तो इन्हीं में से एक ऑप्शंस देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये वर्जन आपको देखने को मिलता है, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे बिल्ड नंबर दिखता है तो इस पाँच से सात बार ओपन करना है और जो भी आपका लॉक होगा स्क्रीन लॉक उसको आप इनेबल कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका जो developer mode है वो ऑन हो गया। उसके बाद यहाँ से हम बैक करते हैं। बैक करने के बाद अब एडिशनल सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपका developer mode आ गया है और बाकी इसके फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।